नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस चैनल में जिसका नाम है विक स्टॉक स्कूल। सो आज हम एक ऐसे शेयर के बारे में बात करेंगे जो कि आप देखिए निफ्टी फिफ्टी और निफ्टी बैंक जो अभी नेगेटिव में चल रहे हैं उसको यहाँ पे पीछे छोड़ के यहाँ पे बारह परसेंट का हमको रिटर्न दे रहा है, वो भी आज के दिन ही। तो यहाँ पे ऐसा ही शेयर है VEDANTA. यहाँ पे आप देखिए इसमें अच्छा खासा वॉल्यूम के साथ देखिए अब इसमें वॉल्यूम जो है कल के मुकाबले दो तीन गुना यहाँ पे ज़्यादा वॉल्यूम हमको देखने को मिल रहा है और यहाँ पे अच्छा खासा इसने ट्वेंटी डे और फिफ्टी डे मूविंग एवरेज के ऊपर यहाँ पे हमको क्लोजिंग देगा आज के दिन। सो अगले इसके आने वाले दिनों में क्या क्या लेवल्स हो सकते हैं, क्या आपको यहाँ पे अभी खरीदारी करनी चाहिए या नहीं, सो इसके बारे में हम पूरी वीडियो में डिटेल में बात करेंगे। सो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। सो जो लोग मेरे चैनल पे नए आए हैं वो कृपया यहाँ पे लाल कलर का सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा, आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं। साथ में नोटिफिकेशन के ऊपर यहाँ पे बेल आइकन के ऊपर ऑल कर दीजिए ताकि जो भी मेरी लेटेस्ट वीडियो वो आप तक आराम से पहुँच सके। और जो लोग इंट्राडे में अच्छे खासे पैसे कमाना चाहते हैं वो नीचे डिस्क्रिप्शन में मेरे telegram channel का लिंक दिया हुआ है, आप वहाँ पे जाके मेरे telegram channel को ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पे मैं डेली इंट्राडे कॉल्स प्रोवाइड करता हूँ जिससे कि आप अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हैं। सो यहाँ पे आप देखिए आज के दिन इसने अच्छा बहुत बढ़िया यहाँ पे मोमेंटम हमको देखने को मिला है, तकरीबन 12% का यहाँ पे रिटर्न दिया है आज के दिन इसने। और यहाँ पे इसका जो ओपन हुआ था आप देखिए तकरीबन 79.45 के ऊपर यहाँ पे ओपन हुआ और 20 डे मूविंग एवरेज के ऊपर यहाँ से ये निकल गया। साथ ही साथ एक ही दिन में इसने 20 डे मूविंग एवरेज और 50 डे मूविंग एवरेज को यहाँ पे पार कर लिया, जो कि एक अच्छा बुलिश संकेत है। और हम इसके ऊपर यहाँ पे अच्छी खासी इसने क्लोजिंग दी। सो हम यहाँ पे कहेंगे कि यहाँ से ये अभी शेयर जो है ऊपर की ओर और थोड़ा टाइम जा सकता है। सो यहाँ पे आप देखिए जो मार्केट है वो बिल्कुल आप देखिए यहाँ पे नेगेटिव में चल रही है, लेकिन यहाँ पे आज के दिन VEDANTA ने हमको पॉजिटिव में रिटर्न दिया। सो आने वाले दिनों में मान लीजिए अगर यहाँ पे मार्केट जो है और भी नेगेटिव में जाती है तो यहाँ पे VEDANTA के ऊपर आप देखिए इतना ज़्यादा असर आज के दिन अगर नहीं पड़ा तो अगले दिनों में भी असर पड़ता ज़रूर है, लेकिन इतना ज़्यादा नहीं पड़ेगा। तो यहाँ से हम कह सकते हैं कि यहाँ से हम बाय की कॉल अगर लेना चाहते तो ले सकते हैं। सो यहाँ पे आप देखिए आज के दिन इसमें निफ्टी फिफ्टी के जो टॉप यहाँ पे शेयर है उनमें से सबसे ज़्यादा जिसने हमको रिटर्न दिया है आज के दिन, जो हाईएस्ट गेनर बने हैं उनमें यहाँ पे VEDANTA पहले नंबर के ऊपर है। और यहाँ पे आप देखिए ज़्यादातर जो मार्केट है वो नेगेटिव है। यहाँ पे आप देखिए एडवांसेस जो है थर्टी पर थर्टी शेयर है और जो डिक्लाइन में है वो बीस शेयर है। यहाँ पे तीस शेयर जो है वो यहाँ पे पॉजिटिव में देख, देखने को मिल रहे हैं और जो बीस शेयर है वो यहाँ पे नेगेटिव को देखने को मिल रहे हैं। तो यहाँ में पहले नंबर पे VEDANTA है और दूसरे नंबर पे एनटीपीसी है, जो कि आप देखिए उससे आधा का रिटर्न दे रहा है। तो यहाँ पे ये बारह परसेंट की बढ़ोतरी के साथ और यहाँ पे उसका जो सेकंड नंबर का यहाँ पे निफ्टी गेनर है वो तकरीबन पाँच परसेंट के आसपास है। सो यहाँ से हम कहेंगे कि VEDANTA के में एक अच्छा यहाँ पे बुलिश हमको संकेत देखने को मिल रहा है। सो इसके बारे में पहले हम देख लेते हैं आज के दिन इसने क्या क्या यहाँ पे ट्रेडिंग देखने को मिली है। सो यहाँ पे आप देखिए तकरीबन इसका मैं चार्ट आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे तीन बजे का आप डेटा यहाँ पे चेक कर सकते हैं। तकरीबन यहाँ पे इसमें आठ करोड़ छियानवे लाख के आसपास यहाँ पे टोटल ट्रेडेड क्वांटिटी आज देखी गई है। और इसमें जो डिलीवरेबल क्वांटिटी है वो तकरीबन दो करोड़ के आसपास है। और परसेंटेज ऑफ़ डिलीवरी क्वांटिटी तकरीबन बाईस पॉइंट छियासी परसेंट के आसपास है। यहाँ पे आप देखिए, पिछले दिन हमको तकरीबन चालीस परसेंट इसमें यहाँ पे बढ़ोतरी देखने को मिली थी। तो यहाँ पे पिछले दिन के दिन आप देखिए यहाँ पे ग्रीन कैंडल बनी थी, लेकिन वॉल्यूम जो था वो कम था। लेकिन आज के दिन इसमें वॉल्यूम तकरीबन दो तीन गुना यहाँ पे ज़्यादा बढ़ गया है। और जो इसने टोटल ट्रेडेड क्वांटिटी थी जो पिछले दिन हमको 40 परसेंट के आस आसपास यहाँ पे परसेंटेज वाइज डिलीवरी क्वांटिटी थी और एक करोड़ तैंतीस लाख के आसपास यहाँ पे टोटल ट्रेडेड क्वांटिटी थी जो डिलीवरी में लोगों ने उठाई। और यहाँ पे आप देखिए आज के दिन इसमें यहाँ पे तकरीबन दो करोड़ के आसपास डिलीवरी उठाई गई है। तो यहाँ पे कल के मुकाबले हमको वॉल्यूम भी अच्छा देखने को मिला। यहाँ पे परसेंटेज वाइज यहाँ पे थोड़ा कम हुआ है क्योंकि यहाँ पे जैसे ही ये शेयर जो है इसने ग्यारह परसेंट का यहाँ मोमेंटम दिखाया है तो यहाँ पे लोगों ने बहुत यहाँ पे इंट्राडे वगैरह में यहाँ पे पोजीशंस बनाई है। इसी वजह से यहाँ पे जो लोग यहाँ, जो शेयर जो ज़्यादा यहाँ पे वॉलेटाइल हो जाता है उसमें लोग इंट्राडे में बहुत यहाँ पे पोजीशन बना लेते हैं। इसी वजह से यहाँ से डिलीवरी परसेंटेज हमको कम देखने को मिली है। लेकिन यहाँ पे एक फिफ्टी डे के ऊपर यहाँ पे क्लोजिंग देखने को मिलेगी तो यहाँ से हमको एक अच्छा संकेत मिलेगा ताकि यहाँ आने वाले दिनों में हमें इसमें पैसे बना सकते हैं। सो इसमें एक और चीज़ हमें आप, आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे अभी आप इसकी मार्केट डेप्ट में देख सकते हैं तकरीबन चौंतीस लाख जो यहाँ पे ऑर्डर लगे हुए हैं पेंडिंग वो यहाँ पे बाय साइड की ओर है। यहाँ पे तकरीबन तेरह लाख के आसपास लोगों ने यहाँ पे सेल ऑर्डर लगाए हुए हैं। सो यहाँ पे पहले एक मैं आपको चीज़ दिखा देता हूँ यहाँ पे एक मिनट के चार्ट के ऊपर। यहाँ पे आप देखिए एक टाइम पे यहाँ पे तकरीबन दस पंद्रह मिनट यहाँ पे ऐसा ही रहा कि यहाँ पे कोई भी यहाँ पे जो सेलर है नहीं था। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं इतनी अच्छी यहाँ पे इतना इसका पैटर्न बना हुआ आज के दिन। यहाँ पे जो शेयर है वो सुबह से ही आप देखिए यहाँ से अपसाइड की ओर ही जाता रहा है। सो यहाँ पे यहाँ पे एक टाइम ऐसा आया था कि यहाँ पे कोई भी यहाँ पे सेलर नहीं था। तो यहाँ पे तकरीबन तब दस परसेंट के आसपास यहाँ पे जो शेयर था वो बढ़ा था। उसके बाद फिर से यहाँ पे जैसे ही यहाँ पे थोड़े सेलर आने शुरू हुए और लोगों ने आप देख सकते हैं यहाँ पे जो बाइंग क्वांटिटी है वो तकरीबन दो तीन गुना यहाँ पे ज़्यादा देखने को मिल रही है सेलिंग क्वांटिटी से ज़्यादा। सो इसी वजह से यहाँ से जो शेयर है वो फिर से अपसाइड की ओर चला गया। और अपना हाई बनाने के बाद जो इसका हाई था, आप देखिए, जो इसका आज का हाई था वो तकरीबन यहाँ पे 89.75 के आसपास था। और यहाँ पे इसका जो पिछला इसने हाई था, वो तकरीबन यहाँ पे 91 के आसपास था। सो यहाँ पे आप देखिए, यहाँ से अभी थोड़ा, क्योंकि ज़्यादा बारह परसेंट के आसपास हमको देखने को मिला है, सो यहाँ से अभी इसमें थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली है। लेकिन आप देखिए ज़्यादा यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग नहीं देखने को मिली, लेकिन हमको अगला, इसका जो अगला टारगेट होगा वो आप आज के दिन देख सकते हैं। अगर इसने 89.55 के लेवल के ऊपर अगर यहाँ पे आज के दिन ही मान लीजिए आज के दिन नहीं भी क्लोजिंग इसने दी, क्योंकि आज के दिन भी यहाँ पे बहुत इसमें बढ़ोतरी हो गई है, तो कल के दिन अगर यहाँ पे ये मार्केट जो है वो यहाँ पे अपसाइड की ओर जाती है तब तो ये शेयर जो है फिर से अपसाइड की ओर जाएगा। लेकिन अगर मान लीजिए कल के दिन नेगेटिव मार्केट जो है वो नेगेटिव में जाती है, लेकिन जो शेयर है उसने तकरीबन अपना ये इसका जो लेवल है तकरीबन eighty nine point eighty nine point fifty five के आसपास, उसको यहाँ पे अगर पार कर लिया तब ये शेयर जो है हमको और भी अपसाइड की ओर जाने को देखने को मिल सकता है। सो अगर मान लीजिए यहाँ पे दो तीन दिन और अच्छा इसमें मोमेंटम रहा है ऐसे ही वॉल्यूम के साथ, तब अभी आपको यहाँ पे एक हफ्ते के अंदर यहाँ पे सौ का टारगेट भी देखने को मिल सकता है। सो यहाँ पे एक अच्छा यहाँ पे पैटर्न बना हुआ है, लेकिन यहाँ से मैं ये कहूँगा कि आप एक दिन के यहाँ पे कैंडल के ऊपर बिल्कुल मत जाइए। आप देखिए पिछले दिनों में भी यहाँ पे एक ऐसी ही यहाँ पे कैंडल बनी थी, लेकिन उसके बाद आप देखिए बहुत ज़्यादा गैप डाउन यहाँ पे ओपनिंग हुई थी और उसके बाद शेयर जो है फिर से नीचे की ओर यहाँ पे कंसोलिडेट करता रहा। तब ये यहाँ पे हम कह सकेंगे यहाँ पे तब 50 डे मूविंग एवरेज के ऊपर यहाँ पे इसने टच नहीं किया था, लेकिन अभी यहाँ इसके चांसेस थोड़े कम हैं, लेकिन चांसेस ज़रूर हैं। तो यहाँ से हो सकता है मान लीजिए कल के दिन अगर मार्केट यहाँ पे गैप डाउन यहाँ पे ओपन होती है, बहुत ज़्यादा गैप डाउन होती है, तब ये शेयर जो है फिर से यही पैटर्न जो इसने पिछले एक हफ्ते में दिखाया था यहाँ से फिर से नीचे की ओर आ सकती है। तो यहाँ से हम कहेंगे कि अभी आपको यहाँ पे वेट करना चाहिए कि कल के दिन अगर यहाँ पे गैप डाउन में अगर यहाँ पे ओपनिंग होती है तब यहाँ यहाँ से अगर चाहें तो अभी थोड़ा टाइम देखने के बाद आप यहाँ इस, इस शेयर से यहाँ पे एग्जिट कर सकते हो, अपना प्रॉफिट बुक कर सकते हैं अगर आप चाहें तो, क्योंकि यहाँ से फिर से यही पैटर्न बन सकता है। लेकिन अगर ये मान लीजिए कल गैप डाउन यहाँ पे नहीं ओपन होता है VEDANTA का यहाँ पे शेयर, और इसी लेवल के आसपास यहाँ मान लीजिए थोड़ा सा यहाँ पे एक दो परसेंट यहाँ पे नीचे गैप डाउन ओपन होता है, तब यहाँ से शेयर है फिर से ऊपर की ओर जा सकता है। तो जब तक यहाँ पे ये 50 डे मूविंग एवरेज के ऊपर यहाँ पे शेयर है तब तक हम यहाँ इसमें कहेंगे कि यहाँ पे अपसाइड की ओर जा सकता है। लेकिन अगर आपको कंफर्म करना है तो यहाँ पे एक और अगर मान लीजिए कल के दिन एक और अच्छी यहाँ पे ग्रीन कैंडल हमको बनती है देखने को मिलती है, और वो भी वॉल्यूम के साथ, तब हम यहाँ पे कहेंगे कि असली यहाँ पे ब्रेकआउट इसका हुआ और इस लेवल के ऊपर हमको अगर क्लोजिंग देखने को मिलती है कल के दिन। सो आज अभी देखिए अब तकरीबन 90 के आसपास यहाँ पे अभी चल रहा है, आठ मिनट का यहाँ पे मार्केट बाकी है। सो यहाँ से हमको यहाँ पे अच्छे संकेत मिल रहे हैं। अगर कल के दिन में इसमें हमको यहाँ पे गैप अप ओपन भी होता हुआ देखने को यहाँ पे मिल सकता है। सो यहाँ पे आप बिल्कुल समझदारी से यहाँ पे ट्रेड वगैरह लीजिए, क्योंकि यहाँ से अभी शेयर जो है बहुत ज़्यादा यहाँ पे अपसाइड की ओर चला गया है। हो सकता है यहाँ से ये थोड़ा नीचे भी आ सकता है अगर कल के दिन गैप डाउन यहाँ पे ओपनिंग होता है। सो आपको यहाँ पे मैं अभी यही सलाह दूंगा कि जो लोग यहाँ पे पोजीशन बना के बैठे हैं वो यहाँ पे अभी तक होल्ड कर सकते हैं। जो लोग यहाँ पे नई पोजीशन बनाना चाहते हैं वो मैं कहूँगा आप थोड़ा टाइम वेट कीजिए। कल के दिन अगर यहाँ पे अच्छा हमको एक अच्छी ग्रीन कैंडल देखने को मिलती है वॉल्यूम के साथ, तब आप यहाँ पे बाइंग वगैरह कर सकते हैं और इसका जो पहला टारगेट होगा वो तकरीबन सौ के आसपास का रहेगा। सौ के आसपास अगर चाहें तो आप यहाँ पे अपना प्रॉफिट बुक कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे मार्केट जो है, मार्केट ओवरऑल आप देखिए निफ्टी बैंक और निफ्टी यहाँ पे यहाँ पे आप देखिए हाई बनाने के बाद डाउन साइड की ओर जा रही है। सो मान लीजिए अगर मार्केट डाउन साइड की ओर जा रही है तो ज़्यादा से ज़्यादातर जो शेयर होते हैं वो उसी के साथ ही यहाँ पे चलते हैं और वो भी नीचे की ओर आ सकते हैं। इसीलिए यहाँ पे इसके इतने ज़्यादा बड़े टारगेट नहीं हम दे सकते। यहाँ पे हम ज़्यादा से ज़्यादा इसका सौ का यहाँ पे टारगेट दे सकते हैं। लेकिन अच्छा अगर मान लीजिए इसके, इसमें कल के दिन भी हमको ऐसे ही यहाँ पे एक अच्छी कैंडल देखने को मिलती है, तब ये मान लीजिए तब यहाँ से ये 110, 115 के आसपास यहाँ पे जाता हुआ हमको देखने को मिल सकता है। लेकिन आज हमको यहाँ पे कुछ भी कहना जल्दबाजी होगी, आपको कल का दिन का यहाँ पे आपको वेट करना चाहिए और देखना चाहिए कल के दिन इसमें कौन सी कैंडल बनती है। सो अगर यहाँ पे ग्रीन कैंडल बनती है तब आप यहाँ से बाय कर सकते हैं, लेकिन अगर कल रेड कैंडल बनती है तो आप इस शेयर से निकल जाएं और यहाँ पे आप सेलिंग भी बंद कीजिए, आप यहाँ पे इस शेयर से यहाँ से आराम से निकल जाए और यहाँ पे थोड़ा टाइम वेट कीजिए। उसके बाद अगर फिर से यहाँ पे एक अच्छा हमको संकेत देखने को मिलेगा एक बुलिश रैली में, तो तब हम यहाँ पे खरीदारी कर सकते हैं। सो ये थी आज की वीडियो। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। नमस्कार।